Hello friends, welcome back to our YouTube channel. कुछ इंपॉर्टेंट बातें पहले कर लेते हैं before we attempt the question. जो पीडीएफ मेरे पास है वो मैं इसी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक में अटैच कर दूंगा। वीडियो के 10-5 मिनट चल जाने के बाद या 15-20 मिनट बाद आप चेक कर सकते हैं। पीडीएफ से वैसे कुछ खास होता नहीं है, या लास्ट टाइम अगर आप एक घंटे 15 मिनट उसको देख लेते हैं तो फ़र्क पड़ जाता है। मन का धन होता है, जिसने वीडियो अच्छे से देख लिया है उसके लिए बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है। और इसके अलावा जो नॉन टेक में जब पेपर आप अटेम्प्ट करिएगा तो ये याद रखिए कि जो चीज़ें आपकी कवर नहीं है, जैसे मैं अभी भी मान सकता हूँ कि कुछ डेट्स ऐसी आएंगी जो आपसे हैबिचुअल नहीं होंगी, उनका कोई उपाय नहीं है, आप आराम से उनको छोड़ दीजिए। आराम से आपके 35 क्वेश्चन वहाँ सही अटेम्प्ट हो सकते हैं, जो कुछ भी मैंने आपको बता दिया, और आपने भी थोड़ा बहुत तो एफर्ट लगाया ही होगा। यही इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली जिन लोगों के यूपीपीएससी में 460 से 490 और यूकेपीएससी में 680 से 710 इसके इर्द गिर्द नंबर आ रहे हैं, उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ज़्यादा ये महत्वपूर्ण है। तो सभी के लिए महत्वपूर्ण, उनके लिए ज़्यादा है कि वो क्या गलती कराते हैं कि उनके नंबर उस क्राइटेरिया में नहीं पहुंच पाते हैं जहां पे इंटरव्यू मार्क्स मैटर नहीं करेंगे। कैसा भी हो इंटरव्यू मार्क्स कुछ ना कुछ मिल जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। तो उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है जब हम सरल क्वेश्चंस को सही से ध्यान नहीं देते हैं, हम एक अलग कॉन्फिडेंस में होते हैं। जब हमसे कठिन क्वेश्चंस हल हो जाता है तो हम सरल क्वेश्चन की वैल्यू हटा देते हैं, जबकि रियलिटी में चाहे कठिन क्वेश्चन हो चाहे सरल क्वेश्चन हो, उसकी अगर स्केलिंग देखें, मार्क्स देखें तो सेम रहते हैं। अगर मान लीजिए 100 क्वेश्चन आपके सामने है, हमने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन एमपीपीएससी का जो जिसका इंटरव्यू चल रहा है उसको बहुत ध्यान से देखा है, तो मुझे 70 क्वेश्चन ऐसे लगे हैं जो वन क्लिक आंसर है। You need, need not to think too much, mind बहुत ज़्यादा यूज नहीं करना है। और 30 क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें हमको फार्मूला लगाना है, वैल्यू रखनी है, सोचना भी है, कॉन्सेप्चुअली जाना है। तो 70 क्वेश्चन 100 में ऐसे हैं जो आपको आने ही चाहिए, मतलब इतने सरल हैं कि अगर सिविल इंजीनियरिंग का कोई एक्सपीरियंस है तो उसे आने चाहिए। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि जो क्वेश्चंस हमने यहाँ रखे हैं ये अपने आप में धोखा देने वाले क्वेश्चन हैं, या कठिन क्वेश्चन करने के बाद सरल क्वेश्चन के प्रति आपकी एक दृष्टिकोण जो बदल जाता है वो सबसे खतरनाक होता है आपके मार्क्स कम करने के लिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को। प्लास्टिक एनालिसिस में सेफ फैक्टर ट्रायंगुलर सेक्शन के लिए कितना होता है, अपना फार्मूला लगाइए, उसके बाद जो आंसर आएगा that will be 2.34, correct option B part होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, the reaction locus for a two hinged semi circular arch is. Two hinged semi circular arch के लिए अगर रिएक्शन लोकस पूछा जाए तो होता है horizontal line parallel to the span, हमने वीडियो में भी पहले बताया होगा शायद, मुझे याद है। और अगर यही पैराबोलिक आर्च हो जाए तो वो पैराबोला हो जाता है रिएक्शन लोकस, उसकी अलग-अलग हाइट होती है डिफरेंट डिफरेंट केसेज में। तो केवल रिएक्शन लोकस पूछा जाता है तो two hinged semi circular arch में horizontal line parallel to the span होगा।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, while using three moments equation in the beam analysis a fixed end of a continuous beam is replaced by an addition span of, addition span of zero length या इसी को बोलते हैं इमेजिनरी लेंथ, जीरो लेंथ या इमेजिनरी लेंथ। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे ए पार्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। The movement of water after entering into the ground is known as, ये धोखा देने वाला क्वेश्चन है, आप इन्फिल्ट्रेशन अगर लगा देते तो तुरंत गलत हो जाएगा। Movement of water from the surface to the ground तो इन्फिल्ट्रेशन होगा, after entering into the ground तो परकोलेशन होगा। यही चीज होती है कि हम अगर ओवर कॉन्फिडेंस और एक्साइटमेंट में हैं तो हमें इन्फिल्ट्रेशन दिखेगा, मूवमेंट ऑफ वाटर दिखेगा, ये चीज नहीं दिखेगी। ऐसा होता है और ये एक कॉमन एरर है जिसको इम्प्रूव किया जा सकता है। Common chemical used in solution form to remove SO2 gases pollutant. इसके लिए वैसे अगर पूछा जाए कॉमन केमिकल डिवाइस तो आपका आंसर होगा स्क्रबर, और अगर डिवाइस की जगह वो केमिकल कौन सा यूज हो रहा है वो पूछ रहा है तो डाईमेथिल एनिलीन, डाईमेथिल एनिलीन। अगला क्वेश्चन है, if the diameter of reinforced bar is D then the anchorage value of U type hook. Hook और बेंड में डायमीटर ऑफ रेनफोर्समेंट बार पूछी जाती है। जहाँ पे चार डी होगा तो वहाँ 45 डिग्री बेंड होगा, जहाँ पे आठ डी होगा वहाँ 90 डिग्री बेंड होगा, और जहाँ पे ट्वेल्व डी होगा वहाँ पे 135 डिग्री बेंड होगा। और सोलह डी you type hook के लिए यूज होता है जिसमें 180 डिग्री बेंडिंग बोल भी सकते हैं। तो यहाँ पे दिए गए क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन सिक्सटीन डी होगा। बाकी four eight twelve are respectively for forty five, ninety degree and one thirty five degree bends. तो ये चीज़ आपको याद रहेगी। अगला क्वेश्चन है, three basic modes of transportation are. ये भी धोखा देने वाला है, अगर कहीं आपने हाईवे, रेलवे, एयरवे जल्दबाजी में लगा दिया तो गलत हो जाएगा। एयरवे, वाटरवे, हाईवे तो कम ही लगाएँगे, सबसे ज़्यादा इधर ही जाएँगे बी ऑप्शन पे। एक्चुअली में वो बेसिक मोड पूछ रहा है। बेसिक मोड का मतलब ट्रांसपोर्टेशन के कितने टाइप्स हैं। तो लैंड पे ट्रांसपोर्ट हो सकता है, वाटर के थ्रू हो सकता है, एयर के थ्रू हो सकता है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, लैंड, वाटर एंड एयर। जल्दबाजी में ये लग जाता है। The value of dismantle property at the end of useful life period is known as, इसको बोलते हैं स्क्रैप वैल्यू, इसको बोलते हैं scrap value. The place where air, aircrafts wait for take off is called holding apron. Holding apron बात से ही समझ में आ रहा है। The place where aircrafts wait for take off उसको बोलते हैं holding apron. Correct option A part होगा। अगला क्वेश्चन है, for reinforced concrete structures supported by isolated footing resting on sand the maximum permissible settlement as. इसको हमने बताया था, रेस्टिंग ऑन सैंड होगा तो 40 एम एम होगा और रेस्टिंग ऑन क्ले होगा तो 65 एम एम होगा। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे सी पार्ट हो जाएगा।
Wear of rails is maximum in, ये भी क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, गलती ना करिए, इसका करेक्ट ऑप्शन शार्प कर्व होगा। Wear of rails is maximum in sharp curve. हम एक्सप्लेनेशन पे इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि मोस्टली लोग एक्सप्लेनेशन देखना भी नहीं चाहते हैं और इस टाइम पे एक्सप्लेनेशन का कोई खास मतलब होता नहीं है। एज it is question आपके सामने आए, आपको उसका आंसर पता हो, और हमने यहाँ पे वो क्वेश्चन रखे ही नहीं है जो बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल डिमांड करते हैं। The minimum size of RCC manhole cover in a sewer system is, ये जितने क्वेश्चन हैं ये किसी न किसी एई में आए हुए हैं, चाहे वो उड़ीसा का हो, महाराष्ट्र का हो, तमिलनाडु का हो, उत्तराखंड का हो, कर्नाटक का हो। मैंने उन सबसे मिलाकर वो क्वेश्चन सामने रखे हैं जो कहीं ना कहीं रिपीट होते हैं। आज की डेट में इतनी पॉलिटिकल चीज़ें हो, हो रही हैं जो उनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर बैठकर कोई आपका पूरा पेपर किताबों को पलट के नहीं बनाने वाला है। चार से पांच क्वेश्चन में भी की फ्रेम कर देता हो कोई, नहीं तो सब क्वेश्चन इधर उधर से ही बुक से उठा के रखे जाते हैं। और इन्हीं स्पेशली पिछले लास्ट थ्री इयर्स का अगर देखें जो पेपर हो रहे हैं कोरोना के बाद से, बहुत कम है जो क्रिएटिविटी यूज हो रही हो। The minimum size of RCC manhole cover in a sewer system is, तो इसके लिए मिनिमम साइज आरसीसी मैनहोल का 50 centimetre diameter, correct option C part होगा। अगला क्वेश्चन है at sea level the value of atmospheric pressure is close to. इनमें भी सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है, या तो आप क्वेश्चन छोड़ देंगे या तो आप क्वेश्चन गलत कर देंगे। बहुत ध्यान से क्वेश्चन करना होता है। देखिए 76 सेंटीमीटर या 762 mm ऑफ एच जी रहेगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एच जी की स्पेसिफिक ग्रेविटी लगा देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.762 मीटर बोल सकते हैं इंटू 13.6 आप करेंगे तो आंसर आएगा 10.33 मीटर ऑफ वाटर कॉलम। आप चाहें तो याद रख लें, चाहें तो फंडामेंटल याद रख लें, गलत नहीं होना चाहिए आपका क्वेश्चन। ये सिंपल क्वेश्चन है। Whenever you going to attempt technical portion, first attempt non numerical and non lengthy questions, and I think you will cross the question number 60, and after that go through the those question in which you can apply your mind. और बिल्कुल लास्ट में जाकर उन क्वेश्चंस को और अपने अटेम्प्टेड क्वेश्चंस को देख लीजिए। अगर आप सेफ जोन में हैं तो अननेसेसरी ऐसे अटेम्प्ट मत करिए जिसमें आपका माइंड 50% से कम गेसिंग में जा रहा हो। कम से कम 50% से ऊपर उसमें कुछ नॉलेज होनी चाहिए। The rise in the maximum flood level of the river upstream of the weir due to its construction is termed as, इसको बोलते हैं एफ्लक्स। अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है और लोगों को फंसा भी सकता है। करेक्ट ऑप्शन बी पार्ट होगा। Bar charts are suitable only for, bar charts में क्या होता है, एक्टिविटी की इंटरडिपेंडेंसीज नहीं होती है जो कि मेजर प्रोजेक्ट्स के लिए जरूरी होती है, इसलिए बार चार्ट्स जो सुटेबल होते हैं वो माइनर प्रोजेक्ट्स के लिए होते हैं। अगले, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which loading is adopted on all roads on which permanent bridges and culverts are constructed. Permanent bridges culverts constructed की बात करें तो लोडिंग कौन सी यूज होती है, आईआरसी क्लास ए।
According to the criteria recommended by IRC for girder bridge, bridge engineering आपके साथ सिलेबस में मेंशन है, इसलिए हमने क्वेश्चन को शामिल किया है। The limiting load should not cause a deflection more than. Criteria recommended by IRC for girder bridges, limiting load की value one upon fifteen hundred of span से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब should not cause a deflection जो होनी चाहिए इत-, इससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए। जो लिमिटिंग लोड है वो इससे ज़्यादा डिफ्लेक्शन काज नहीं करना चाहिए। तो करेक्ट ऑप्शन सी पार्ट होगा। अगले, अगला क्वेश्चन है, हमने इस क्वेश्चन में ऑप्शन इसलिए नहीं दिया है क्योंकि ये क्वेश्चन अगर आप गलत करते हैं तो ये आप सीधे-सीधे अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारते हैं। कहीं इस बुक में ये दिया है फंडामेंटली ये सही होगा। कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको खूब अच्छे से समझ लो, खूब जाकर खूब थ्योरी पढ़ लो, उनका आंसर बदलता नहीं है। Benkelman beam deflection method is used for flexible overlay on flexible pavement. याद नहीं होता है तो बेंकलमान बीम में बी भी है, यहाँ पे एफ एफ है, किसी भी तरीके से भाई ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। ये क्वेश्चन सब एक तरीके के मेन क्वेश्चन हैं जिनको रखने में उन्हें दिक्कत नहीं है। ये क्वेश्चन मुझे लगता है हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट का सही होना चाहिए जो सीरियसनेस लेवल पे है। Order four solutions in increasing order of their BOD values, ये एमपीपीएससी में जब से पेपर इंजीनियरिंग सर्विसेज के हो रहे हैं, जब प्री मेंस वगैरह होता था, तब से ये फोर टाइम रिपीटेड क्वेश्चन है, इसलिए हमने इसमें ऑप्शन हटा दिया है। बोटल्ड वाटर सबसे कम बीओडी वैल्यू होती है, इंडस्ट्रियल वाटर की सबसे ज़्यादा होती है, फिर बोतल के बाद टैप आता है, फिर रिवर आता है। तो इसको याद रखिए, bottled, tap, river and industrial, यही इसका करेक्ट ऑप्शन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें, the maximum number of vehicles beyond which the rotary may not function effectively. इसमें भी मैंने ऑप्शन हटा दिया ताकि जिन लोगों का वहाँ 5550 या 50,000 को लेके डाउट हो जाता है उनको ये चीज़ याद रहे। 5000 vehicles per hour. Refuse derived fuel refers to, refuse जो होता है उससे जो फ्यूल क्रिएट होता है, तो फ्यूल के लिए कंडीशन ये होनी चाहिए कि हाई कैलोरिफिक वैल्यू रहे, तो segregated high calorific fraction of processed MSW इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। In a composite bar of steel and copper is heated, the copper will be under. Copper की जो अल्फा की वैल्यू होती है वो स्टील से ज़्यादा होती है, इसलिए कॉपर कंप्रेशन में होगा, तो करेक्ट ऑप्शन सी पार्ट होगा। Section modulus for hollow circular section of outer diameter D and inner diameter small D, तो इसका सेक्शनल मॉडुलस क्या होगा, हमने ऑप्शन ही नहीं रखा है ताकि आप वहाँ पे ऑप्शन रटें, इन चीज़ों में तो ऑप्शन कम से कम ना ही रटें, वहाँ पे जो गलतियाँ कर जाते हैं। Pi by sixty four D की power four minus pi by sixty four small D की पावर फोर, ये आई की वैल्यू हो गई, अपॉन वाई की value capital D by two होगा। जब इसके बाद आप सॉल्व करेंगे तो आप समझ रहे हैं कि ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन आएगा पाई बटे बत्तीस डी की पावर फोर माइनस डी की पावर फोर अपॉन डी। तो इस चीज़ को याद रखिए, वहाँ पे गलत ना कर दिए। कुछ लोग यहाँ 64 कर देते हैं और ये उन लोगों की गलतियाँ होती हैं जिनके बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं। ये नहीं है कि कोई सामान्य कॉमन मैन अगर उसने नहीं पढ़ रखा गलत कर दे, बाकी जगह कठिन से कठिन क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहा है, यहाँ पे छोटी सी गलती कर रहा है तो वो हर्टफुल हो जाता है। इसलिए हमने उन क्वेश्चंस को यहाँ रख दिया। The members which support covering material of steel roof truss are, उनको बोलते हैं रैफ्टर्स। ये भी बहुत पूछा जाता है। The value of Poisson's ratio, ये अच्छा क्वेश्चन है। For structural steel in the elastic range taken लिया जाता है zero point three, zero point three value mu की कंसीडर की जाती है। Rotation of machine foundation about Y Z and X axis are respectively. X axis में पिचिंग को लिया जाता है, हमने यहाँ पे भी ऑप्शन नहीं रखा, उसमें यही था pitching yawing rocking, rocking pitching yawing, rocking yawing pitching, इसी तरीके से इधर उधर कर दिया ताकि आपको चीज़ें याद रहें। यक्स एक्सिस के लिए पिचिंग है, वाई एक्सिस के लिए याइंग है, जेड एक्सिस के लिए रॉकिंग है। वाई के वाई हो जा रहा है, याद करने में अगर दिक्कत आ रही हो, पहली, पहली दफ़ा अगर क्वेश्चन आपके सामने आ रहा तो थोड़ी दिक्कत होगी, but you can remember this. X pitch, X is related to pitching, Y is related to yawing and Z is related to rocking. अगला क्वेश्चन है the discharge per unit draw down at the well. ये बहुत बार पूछा जाता है, इसमें भी कुछ लोग स्पेसिफिक यील्ड लगा देते हैं। भैया स्पेसिफिक कैपेसिटी होती है, स्पेसिफिक यील्ड दूसरी चीज़ होती है, अपना कॉन्सेप्चुअली जो भी आपको मालूम हो। If the critical ratio C V R अगर दो है, which one of the following will occur. C V R की वैल्यू अगर दो है तो स्काउरिंग होगी। स्काउरिंग एक्चुअली में सी वी आर वन से अधिक होने पे होती है। सी वी आर अगर आपकी <clears throat> वन से कम है तो सिल्टिंग होगी, और सी वी आर अगर आपकी वन है तो सिल्टिंग और स्काउरिंग दोनों होगी। सिल्टिंग और स्काउरिंग सी वी आर वन पे होगी, कम में सिल्टिंग होगी, और एक से ज़्यादा है यानी यहाँ दो है तो स्काउरिंग होगी। If reservoir is full then maximum compressive force in gravity dam exist at the toe. इसमें तो कोई गलती नहीं होनी चाहिए, फिर भी हमने चूंकि ये हॉट क्वेश्चंस हैं जिनको रेगुलर बेसिस पे पूछा जाता रहता है। और अंतिम क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, Mach number is the ratio of. इसमें आप देखेंगे तो कहीं नन ऑफ द एबव न लगा जाए, इस तरीके के क्वेश्चन देते रहते हैं, लेकिन आपको पता है Mach number C by V भी होता है, तो characteristic velocity to velocity of sound. Force के पॉइंट ऑफ व्यू में ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो characteristic velocity to velocity of sound इसका करेक्ट ऑप्शन मिल जाएगा, तो तीस का बी होगा। ये क्वेश्चंस हमने आपके सामने रखे, आप कॉन्सेप्चुअली चीज़ें पढ़ ही रहे होंगे, फार्मूला वगैरह, बस एग्जाम में जाकर इतना याद रखिए, अगर पेपर मॉडरेट लेवल का है तो सहजता से अपना पेपर दीजिए, अगर पेपर बहुत ईजी लेवल का है तो अपने कान नाक आँख खड़े कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपसे गलती होने की संभावना है। और सहूलियत से पेपर दे के आइए। नॉन टेक में आप अगर थर्टी फाइव सही से अटेम्प्ट करते हैं तो ख़राब से ख़राब कंडीशन में आपके ट्वेंटी फाइव सही होंगे, यानी कि आपका टेक्निकल पोर्शन भी चेक किया जाएगा। अपनी तरफ से अपनी मेहनत करते रहिए and best of luck for the exam. Thanks for watching.